आज हम स्टडी करेंगे फरवरी 2022 के Pratiyogita Darpan के सार संग्रह पार्ट का, जहां पर आपको 130 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का एक कलेक्शंस मिलेगा जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। चाहे आप BPSC, JPSC, UPPSC या अदर किसी पीसीएस या NTPC या SSC की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए ये बहुत ही उपयोगी होगा यह सार संग्रह। तो चलिए हम इसे शुरू करते हैं। और आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। पहला टॉपिक है भारतीय इतिहास एवं संस्कृति। पंच सिद्धांतिका किसके पांच सिद्धांतों से संबंधित हैं? ये ज्योतिष के पांच सिद्धांतों से संबंधित हैं। कौन सा प्राचीन नाटक वसुमित्र द्वारा यवनों पर विजय के संबंध में है? यह मालविकाग्निमित्रम, जो कालिदास द्वारा लिखा गया है। सिंधु घाटी सभ्यता में जुते खेत कहाँ मिले हैं? ये कालीबंग में मिले हैं। गायत्री मंत्र ऋग्वेद के किस मंडल में है? गायत्री मंत्र ऋग्वेद के तीसरे मंडल में है। इसमें कुल बासठ सूक्ति हैं जो इंद्र और अग्नि को समर्पित हैं। इसकी रचना महर्षि विश्वामित्र ने की है। अशोक ने किस अशोक के किस शिलालेख में धम्म नीति का वर्णन है? उसके शिलालेख संख्या ग्यारह में धम्म नीति का वर्णन है। नाभि वर्ष किस देश का ऐतिहासिक नाम है? नाभि वर्ष भारत का ही ऐतिहासिक नाम है। ऐतिहासिक स्रोतों के अनुसार भारत का नाम भारतवर्ष का पुराना नाम नाभिवर्ष था, जो पहले जैन तीर्थकर ऋषभ देव के पिता राजा नाभि के नाम पर था। जैसे आप जानते हैं भारत का नाम भारत राजा भरत के नाम पर पड़ा था, उसी तरह भारत का ही नाम नाभिवर्ष जैन धर्म के प्रथमे प्रथम तीर्थकर ऋषभ देव के पिता राजा नाभि के नाम पर पड़ा है। और जैसे भारत को भारत के साथ साथ भारत, भारतवर्ष, हिंदुस्तान और इंडिया के नाम से जानते हैं। सातवाहन वंश के किस राजा ने गाथा सप्तशती की रचना की थी? यह राजा हाल ने किया था। हाल ने राजा सप्तशती की रचना की, जो प्राकृत भाषा में प्रेम कविताओं का संग्रह है।
किस सूफी संत को चिराग ए देहवली कहा जाता है? शेख नसीरुद्दीन महमूद को। चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गोरी ने किसे हराया था? तो यह जायचंद को हराया था। मुल्क ए खादिम के नाम से कौन सा राज्य जाना जाता था? यह मराठा साम्राज्य जाना जाता था। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन। कौन से वासराय ओबेन मेरेथी मेरेडिथ के उपनाम से कविताएं लिखते थे? ये लॉर्ड लिटन लिखते थे। केवल पागल खानों के बाहर खड़े पागल लोग ही आज़ादी की बातें कर सकते हैं और सोच सकते हैं। स्वराज्य के संदर्भ में यह कथन किसने कहा था? तो यह गोपाल कृष्ण गोखले ने कहा था। किस दिन को मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस के रूप में घोषित किया गया था? 16 दिसंबर 1946 को। यह रिपोर्ट रद्दी कागजों की ढेर में रखने योग्य है। साइमन रिपोर्ट के संदर्भ में यह कथन किसका है? यह सर शिवास्वामी अय्यर का है। वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट किसके शासन में पारित किया गया था? लॉर्ड लिटन के शासन में पारित किया गया था। मुझ पर किया गया लाठी का एक एक प्रहार ब्रिटिश साम्राज्य के कफन में कील बनकर रहेगा, यह किसने कहा था? यह लाला लाजपत राय ने कहा था। अंग्रेजों ने भारत में प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत की भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा। कांग्रेस वास्तव में बिना हथियारों के गृह युद्ध में है। कांग्रेस के संदर्भ में यह कथन किसने कहा था? यह सर सैयद अहमद खान ने कहा था। किसने टिप्पणी की नेहरू एक देशभक्त है जबकि जिन्ना एक राजनेता है? यह सर मोहम्मद इकबाल ने कहा था। जिन्ना ने किस योजना को सरे अंग कटे और दीमक लगे पाकिस्तान की योजना कहकर अस्वीकार कर दिया था? इस योजना का नाम था राजगोपालाचारी योजना। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है अब भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान। संविधान के किस अनुच्छेद में यह कहा गया है कि सभी सार्वजनिक स्थान सभी नागरिकों के लिए खुले हुए हैं? अनुच्छेद पंद्रह दो में।
भारत के संविधान के अनुसार नागरिकों को किसकी स्वतंत्रताएं दी गई हैं? सॉरी, कितनी स्वतंत्रताएं दी गई हैं? तो भारत के नागरिक को संविधान द्वारा छह स्वतंत्रताएं दी गई हैं। इसमें है विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, शांतिपूर्ण सम्मेलन की स्वतंत्रता, संघ के निर्माण की स्वतंत्रता, भ्रम की भ्रमण की स्वतंत्रता, व्यवसाय की स्वतंत्रता और निवास की स्वतंत्रता। ये छह स्वतंत्रताएं भारतीय संविधान द्वारा भारत के नागरिक को दिया गया है। जो विषय केंद्र सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची में किसी में नहीं है, उस पर कानून बनाने का अधिकार किसे है? उस पर कानून बनाने का अधिकार सांसद को है। जैसा कि आप जानते होंगे कि केंद्रीय सूची की जो भी विषय होता है उस पर कानून सांसद बनाते हैं। राज्य सूची की जो विषय होता है उस पर कानून विधानसभा बनाते हैं राज्यों में, जबकि समवर्ती सूची में जो विषय होते हैं उस पर कानून राज्य और केंद्र दोनों ही बना सकते हैं। लेकिन यहाँ क्वेश्चन है, कोई विषय ऐसा हो जो ना ही केंद्रीय सूची में हो, ना राज्य सूची में हो और ना ही समवर्ती सूची में हो, उस पर कानून कौन बनाएगा? तो उस पर कानून सांसद बनाते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे जरूर याद रखें। नेक्स्ट है, अब तक भारत में संविधान की प्रस्तावना कितनी बार बदली गई है? सिर्फ एक बार। 1976 में संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, अखंडता शब्द जोड़े गए थे। एक्चुअली ये धर्मनिरपेक्ष कहीं कहीं पर धर्मनिरपेक्ष है, कहीं कहीं पर पंथ निरपेक्ष मिलेगा आपको। यदि ऑप्शन में कभी भी ऐसा मिल जाए धर्मनिरपेक्ष और पंथ निरपेक्ष दोनों ही दिया हो तो आप पंथ निरपेक्ष टिक करेंगे, क्योंकि एक्चुअल वर्ड पंथ निरपेक्ष था जिसे समय के साथ धर्मनिरपेक्ष में कन्वर्ट कर दिया। अब धर्मनिरपेक्ष भी इस्तेमाल हो रहे हैं, जबकि प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द ऐड किया गया था। नेक्स्ट है, भारत में कितने प्रकार के आपातकाल हैं? तो भारत में तीन प्रकार के आपातकाल हैं, राष्ट्रीय आपातकाल, प्रादेशिक आपातकाल और वित्तीय आपातकाल। यह तीन सौ बावन में है, संविधान के तीन सौ बावन में है, यह तीन सौ छप्पन में है और यह तीन सौ साठ में है।
भारत में गार्जियन ऑफ पब्लिक पर्स किसे कहा जाता है? यह कैग को कहा जाता है, नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक को। पंचायती राज संस्थाओं में सुधार के लिए अशोक मेहता समिति कब बनाई गई थी? 1977 में। असम पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर द्वारा किस राज्य का जन्म हुआ? मेघालय का जन्म हुआ। और मेघालय का राजधानी कहाँ है, ये आप कमेंट्स करके बताएंगे। भारत के संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य के कितने दिन बाद सर्वोच्च न्यायालय अस्तित्व में आया? दो दिन बाद। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 28 जनवरी 1950 को हुई। वर्तमान परिसर में सर्वोच्च न्यायालय उन्नीस सौ अट्ठावन में शुरू हुआ। मतलब दिल्ली में जहां पर भी सर्वोच्च न्यायालय है वहां पर उन्नीस सौ अट्ठावन में आया था, जबकि सर्वोच्च न्यायालय का स्थापना 28 जनवरी 1950 को हुआ। जबकि हमारा देश लोकतंत्र या कहने मतलब गणतंत्र 26 जनवरी 1950 को हुआ है। तो 26 जनवरी से 28 जनवरी कितना, सिर्फ दो दिन बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी नागरिक के साथ केवल धर्म, जाति, लिंग, वंश, जन्म स्थान, निवास या उसमें से किसी के आधार पर राज्य के तहत किसी भी रोजगार या कार्य के संबंध में अपात्र या भेदभाव नहीं किया जाएगा, यह किस अनुच्छेद में है? यह अनुच्छेद 16 में है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है भारत एवं विश्व का भूगोल। भार, उत्तर भारत के विशाल मैदान, जिसे गंगा के मैदान के नाम से जानते हैं, और दक्कन पठार के बीच किस पर्वत श्रृंखला द्वारा विभाजित किया जाता है? यह विंध्य पर्वत द्वारा विभाजित किया जाता है। भारत के कितने राज्यों की सीमा भूटान से लगती हैं? भारत के चार राज्यों की सीमा भूटान से लगती हैं, जिसमें असम, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल और सिक्किम की सीमा भूटान के साथ लगती हैं। एशिया के पहले जल विद्युत ऊर्जा स्टेशन शिव समुद्रम की स्थापना कब की गई थी? इसे 1902 में की गई थी। पाक जलडमरू मध्य कहाँ पर स्थित हैं? पाक जलडमरू मध्य भारत के तमिलनाडु राज्य और श्रीलंका के मन्नार द्वीप के बीच स्थित हैं। इस क्षेत्र में प्रसिद्ध राम सेतु भी स्थित हैं और वहीं पर बगल में मन्नार की खाड़ी भी स्थित हैं।
अगुलहास महासागरीय धारा संबंधित है, यह हिंद महासागर से संबंधित है। कुचिकल झरना किस राज्य में स्थित है? यह कर्नाटक राज्य में स्थित है। कुंचिकल झरना कर्नाटक के शिमोगा जिले में स्थित है। इसकी कुल ऊंचाई चौदह सौ तिरानवे है। यह भारत का सबसे ऊंचा झरना है। बाबा बुदन पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित हैं? बाबा बुदन पहाड़ियाँ कर्नाटक के चिकमंगलूर में स्थित हैं। किस पर्वत को five tre treasures of great show, याद रखें, किस पर्वत को five treasures of great show कहा जाता है? ये कंचनजंघा को कहा जाता है। कंचनजंघा विश्व का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत है और इसकी ऊंचाई पचासी सौ छियासी मीटर है। यह पर्वत नेपाल और सिक्किम के बीच स्थित है। समान चुंबकीय झुकाव वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाता है? यह आइसोगोनल रेखा कहलाता है। रेनेल जलधारा किस महासागर की जलधारा है? यह अटलांटिक महासागर की जलधारा है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है पर्यावरण एवं जैव विविधता। भारत का पहला समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कच्छ की खाड़ी जो है भारत का पहला समुद्री राष्ट्रीय उद्यान है। कच्छ की खाड़ी में स्थित समुद्री राष्ट्रीय उद्यान भारत का पहला समुद्री राष्ट्रीय उद्यान है और इसका स्थापना उन्नीस सौ बेरासी में हुआ था। ओजोन डे मनाने की घोषणा किस प्रोटोकॉल में हुई? नागोया प्रोटोकॉल में यह घोषणा हुई ओजोन डे मनाने की। वर्ल्ड ओजोन डे या विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है। इसकी घोषणा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सतासी में हुआ। परम्बिकुलम वन्यजीव अभयारण्य किस प्रदेश में है? यह केरल के पालक्कड़ जिले में है। रेड डेटा बुक किस खतरे में स्थित प्राणियों की लिस्ट है? यह जानवर, पेड़ और फुंगी। मतलब रेड डेटा बुक उन प्रजातियों की सूची, रेड डेटा बुक उन प्रजातियों की सूची है जो खतरे में होती हैं। हर रेटा रेड डेटा बुक में जानवर या वृक्ष अथवा फुंगी की लिस्ट होती है जो खतरे में होते हैं।
जैव विविधता की प्रचुरता तथा क्षेत्र विशेषी जीवों की प्रमुखता वाले संवेदनशील स्थान को क्या कहते हैं? इसे तप्त स्थल कहते हैं। भारत का पहला तितली पार्क किस राष्ट्रीय उद्यान में विकसित किया गया है? यह बनेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में विकसित किया गया है। जलवायु परिवर्तन आकलन INCCA के लिए भारतीय नेटवर्क में संस्थाओं की संख्या है 127। बुक्का टाइगर रिजर्व किस प्रदेश में है? यह पश्चिम बंगाल में है। मोलेम राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित है या गोवा में अवस्थित है। यूट्रोफिकेशंस ऑक्सीजन की कमी और पानी की गुणवत्ता मछली और अन्य पशु आबादी में गंभीर कमी के कारण होता है, जो अंततः विशेष पारिस्थितिक तंत्र को नष्ट कर देती है। इसका क्या कारण है? रासायनिक पोषक तत्वों और नाइट्रोजन या फास्फोरस युक्त यौगिकों में वृद्धि के कारण यह होता है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है भारतीय अर्थव्यवस्था। DTAA का पूरा नाम क्या है? DTA, DTAA का पूरा नाम है डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट। प्रथम पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र को सर्वाधिक प्राथमिकता दी गई थी? कृषि क्षेत्र को दी गई थी। भारतीय पंचवर्षीय योजना का आर्किटेक्ट किसे कहा जाता है? यह पीसी महालनोबिस को कहा जाता है। ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी के आकलन, एस्टिमेशन ऑफ पॉवर्टी हेतु किस सूचना सूचकांक या इंडेक्स को आधार माना गया है? या कृषि श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक को आधार माना गया है। शहरी क्षेत्रों में गरीबी के आकलन हेतु किस सूचकांक को आधार माना गया है? इसमें औद्योगिक श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक को आधार माना गया है। तो यहाँ याद करना बहुत आसान, ग्रामीण क्षेत्रों के लिए कृषि श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक और शहरी क्षेत्रों के लिए गरीबी आकलन का तरीका है औद्योगिक श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में पाई जाने वाली बेरोजगारी को मुख्य रूप से, मुख्य रूप क्या कारण है, मतलब मुख्य रूप, मुख्य स्वरूप क्या है उसका, मतलब भारत में के ग्रामीण इलाका में जो बेरोजगारी है उसकी क्या टाइप है, किस टाइप की बेरोजगारी है, कहने का क्वेश्चन सही है। तो है वहाँ पर प्रच्छन्न बेरोजगारी है।
प्रच्छन्न बेरोजगारी उस बेरोजगारी को बोलते हैं जहाँ समय पर सीजन पर तो काम मिलती है, जबकि पूरी साल काम नहीं मिलती है। साल में कुछ ही महीना वहाँ पर काम मिलती है लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना नरेगा कब शुरू हुई थी? यह 2 फरवरी 2006 को शुरू हुई थी। योजना अवकाश प्लान हॉलीडेज काल किस अवधि को माना जाता है? यह उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर को माना जाता है। इस बीच में कोई योजना नहीं चल रही थी। जो पंचवर्षीय योजना है, पंचवर्षीय योजना इस बीच में नहीं लागू किया गया था। बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना किस योजना के दौरान की गई थी? तृतीय पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी। पर्यावरण संरक्षण, बाढ़ नियंत्रण, उर्वरक और डीजल में सब्सिडी के उद्देश्य के लिए योग्यता माल के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। केवल पर्यावरण संरक्षण और बाढ़ नियंत्रण। यह हमारा 60 क्वेश्चंस का एक छोटा सा सेट था जो कंप्लीट हुआ। अगले वीडियो में हम आगे के क्वेश्चंस और उसके आंसर देखेंगे, जिसमें हमें सामान्य विज्ञान, तकनीकी, खेलकूद, विविध अलग-अलग टोटल 130 क्वेश्चंस हमें आगे देखना है। और उसके जो नेक्स्ट वीडियो आएंगे जिसमें हम हैंड रिटन नोट जो फरवरी 2022 के Pratiyogita Darpan का जो हैंड रिटन नोट होंगे वो लेकर के आएंगे। चलिए इस वीडियो को यहीं हम समाप्त करते हैं और यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you very much.